आप इनको माइक दो, ये टेस्टेमनी मैं इनके मूँ से सुनना चाहता हूँ आपका नाम क्या है? मेरा नाम चोटेलाल और कहां के रहने वाले हैं आप? हम यूपी, सुल्तानपूर के रहने वाले हैं सुल्तानपूर कहां के? यूपी हाँ सुल्तानपुर में कहा अलिगन्ज बाजार ओके और यहां आप जलंधर में रहते हैं हाँ जी आपका नाम क्या है राम रती कितने साल से जलंधर में रह रहे हैं काफी देर होई गया कितना देर होई गया पचीस साल हाँ जी शादी के बाद आए थे यहां हाँ जी शादी के बाद आप यहीं ले आए थे इनको और आप यहीं काम करते होंगे और शादी के बाद इनको ले आए शादी वहां की थी सुल्तानपुर में हाँ जी पापा जी इनका गाओ कौन सा है इनका गाओ बेला पश हाँ जे और आपकी उमर कितनी है अभी इनका चहरा जूम करो भाई का कितने साल उमर हो गई चोबन साल उनीस सो पचानवे में उनीस सो पचानवे के बाद जो पैदा हुए हाथ खड़ा करना हिलाओ हाथ को जड़ा इस आपके पैदा होने से पहले की टेस्टमनी है अब ध्या से सुनना कि मैरिज के बाद बेबी नहीं हुआ पचानवे में मैरिज हुए अच्छा आपके जब बेबी नहीं हुआ पचानवे में मैरिज की आप में तो जो होता है कि बच्चे भी जादा होते हैं और जब बच्चे नहीं हो तो फिर तो बहुत ही दिक्कत है आप गवाही तो जब बच्चे नहीं हो रहे थे, क्या हुआ आपकी लाइफ में? क्या लोग भोलते थे, घरवले क्या भोलते थे? कैसे आपने 25 साल गुजारे बिना बच्चे की? पपाजी, बहुत सरमिंदिगी के साथ हम गुजारे हैं, जहां भी रहते थे, हमारी बहुत बेचिती होती थी, ताने मारते से लोग, हमारी पत्नी को ताने मारते से, यह रोती रहती थी, एक बोलती की हमें छोड़ दो, महने बच्चा नहीं हो रहा, हमारे दूसरी साधी कर लो, हम कान नहीं, हम साधी नहीं करेंगे, जैसे है और इसे चलने दो, कभी है तो परमासमा देगा सुनो ध्जान से, सुनो सुनो अप्नी वाइब को माइक दो, क्या बोलते थे लोग आपको, क्या आपकी जिंदगी कैसे जगए आप बोलते थे इनको दूसरी शादी कर लो आनता बहुत मारते थे सब लोग हमको कहते कि जो ना इनके बच्चा नहीं है इस सब लोग बहुत बोल बाते बोलते थे हमको आपकी शर्मिंद्गी और आप किसे भी रिष्टेदार के फंक्शन में नहीं जाते थे शादी ब्याब में नहीं जाते थे सरमिंद्गी होती थी सबके बच्चे रहते थे लोग पूछते थे कि बच्चे क्यों नहीं हो रहे हैं और आपके तरफ जो आप जो हमारे सभी यूपी के जो भाई हैं वो तो 20 साल में शादी कर लेते हैं तो कि आपकी अगर 54 साल उमर है इसका मतलब आपकी कितने 39 साल में शा अब कितनी उमर में 20-21 साल में हो जाती है हो जाती है अगर आपके आपके जो भाई बंदू होंगे उनके तो पोते भी हो चुके हैं मेरे बड़े भाई के पोते हैं पोते के पोते हैं कितने उमर के हैं पोते उनके उनके 25 साल के होंगे उसका पोता 25 साल का है आपके बड़े मेरी भाई का पोता 50 साल का है लड़के लड़के हैं, आपके भतीजे के लड़के के भीवे के बच्चे हो गए एं और आज की कोव पतिजे के लड़के के है आपको चर्च के बारे में आप किसी हॉस्पिटल में गए थे हाँ जी क्या करने गए थे दवाई लेने गई ती किस के लिए दवाई लेने बच्चे की दवाई के लिए जाते थे आज आज आप हॉस्पिटल में अभी इलाज कितने डॉक्टर बदले आज तक बहुत बदले पपाजी कितने जोदमानी जहां को बताता था वहीं जादे थे कम से कम 10-12 डाक्टर सरंजी था इस पिटल में बहुत महीं इलाज करता है क्या हुआ वहां पर? स्तारा नवंबर 2019 को ठीक है उस उस वीडियो को हम देखेंगे अच्छा करता हूं ना मैं क्लिप लेता हूं तो कौन यकेन करेगा? अच्छा जब आपने प्रार्थना करवा के आप गए क्या हुआ आपके साथ? गए तो उसके बाद भी दो तीन महीने बाद प्रेग्डेंट हुई है आपने लिखा कि सपने में आपके पापा जी आपको लेह एंड किया वो तू था परमेशवर का और आपको वर्ड दिया कि आपके जल्दी बेबी हो जाएगा और सपने के तुरंद बाद जब आपने प्रेगेनेंसी टेस्ट किया तो ये प्रेगनेंट थी जाओ इधर आजाओ इधर आजाओ सुनो मेरी बाद 25 साल कितने साल और कोई डॉक्टर नहीं छोड़ा कोई डॉक्टर नहीं नाम नहीं हम लेंगे डॉक्टर्स कर क्योंकि डॉक्टर्स परमेश्वर की और से हैं लेकिन परमेश्वर अगर डॉक्टर से जवाब ना दे इसका मतलब उसका प्लैन बढ़ा है अपकी लाइफ हाँ हाँ या ना अचा ये बेबी को दिखाना कैसा लग रहे हैं आच बहुत अचा यह आई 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 हाँ आई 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 आओ आई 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 आप में से कॉन मैटिकल फील्ड में है कॉन आप में से है कोई नहां बैठाव बेबीज दिखाना आपने ये वाला बेबी दिखाँ बेबी बॉई दोनों दोनों लड़के अरे एक लड़की भी चाहिए भाई क्या करें अच्छा अपना एक्सपिरियंस बताओ जोवन साल की उमर में जहां आपके वहां तो पोते खिलाने की उमर होती कैसा लग रहा है बच्चा अपना पकड़ के बहुत खुशी है पबाजी बहुत खुशी है अभी रिष्टार मिले थे रिष्टार अभी तो एकनोर कर दिया होगा उनोंने बोलेंगे गालियां पड़ेंगे अगर जाएंगे तो आपने बप्तिस्मा लिया मैंने से आपको बताया गया कि बप्तिस्मा लो और आपने बैप्टिसम लिया तीसरे महीने ही ले लिया जब आना चालू ही यहां किया और कई बार क्या प्रॉबलम में जब कोई आने जातियों में से प्रदेशी बाबू कोई दूसरा आने जाती आता है वो देखता अच्छा हो गया छे महीने अभी तो कुछ नहीं हुआ हमारा भी मन यहीं करता था यहां पर आते थे तर बैठ कर आपने बदिस्मा लिया हां बदिस्मा लिया और फिर भी आते थे यहां पर बैठते थे तर रोते थे उसके बाद मन में होता था कि कुछ नहीं होना है तो फिर भी एक मन कहता नहीं मिलेगा सब को मिल रह में मिलेगा जरूर मैं आपको फिर कह रहा हूँ आपके दिल में हो कि कुछ नहीं होना इससे कोई मतलब नहीं आपके करम चेक किये जाते हैं आप चर्च में हो या नहीं आपको क्या लगता है मेरे लाइफ में जितनी ही टेस्टेमनी हीलिंग हुई है मेरे को लगता था मैं हो जाओंगा मैं कह रहा हूं मेरे को 99.99% लगता था कि मेरा काम नहीं होगा मैं कह रहा हूं आपको जो आपके लिए प्रार्थना करता है वो इनसान कह रहे है कि मेरा यह हाल था कि मेरा को लगता था कि यह काम मेरा नहीं होगा लेकिन दिल को क्या लगता है कोई मतलब नहीं मेरे करम जो थे मैं चर्च में था, सेवा में था, बोने में था, हर काम में था वो चेक होता है ना कि आपके दिल में क्या है हालेलुया आपके दिल में जो है अगर आप उसके चलते चर्च जाना बंद कर दें वचन पढ़ना बंद करते हैं, तब वो पाप है, तिमा की शक पाप नहीं, जब तक आप उस पे काम करना ना शुरू करें, हालेलुया, 54 साल दिखाना इस भाई को, जब बोता खिलाने की उमर है, यह अपने जुड़वा ब्लेस्टिंग को लेके खड़ा है, और मेरे को नहीं लगता कि यहां अगर कोई कपल है, जिसके बास बेबी नहीं, आज आपके लिए रिसीविंग का टाइम है, इसमसी के लाएज, आज मैंने का ग्रेहन करने का टाइम है, इसमसी के लाएज, ओ आमेन होंचा, यह आशिश आपके जर्श, मैं आपके बीच में, ताकि आप रिसीव कर सके, आपने अबरहम की स्टोरीज तो बहुं सुनी है, पर खांबरह में उन स्टोरीज को अंप्रूफ होता देखते हैं अपनी आखों के सामने, हम उस परमेश्व की बात नहीं करते हैं, जो सिर्क किताबों में लिखा रहते हैं, उसने ये किया था, उसने वो किया था, हम आज के खुदा की बात करते हैं, आज वो क्या कर सकता है हमारी लाइफ, नाम रखे इनके, हाँ जी, अच्छा, बड़े का बिश्वास नाम है, छोटे का आनन्द, अरे क्या आप बात है, जोर से बोलो हालिलुया, जोर से, जोर से, जोर से, जोर से, आनन्द आया के नहीं, विश्वास बड़ा के नहीं, पूछो पड़ो से, बोलो विश्वास बड़ा के नहीं, आनन्द आया के नहीं, बोलो दोनों आये, माब आपने बकड़े हुए हैं, हालिलुया, आज के अपरहम के में बात कर रहा हूं, मैंने आपको एक, सिस्टम बताया था कि अबराहम पौने 200 साल जिया तो अगर उसको 100 साल में मिला आधे में मिला ना तकरीबन आज इंसान की उमर कितनी है सतर, असी, नबे या ना प्रभू में जो होगा अच्छा तो 100, 110, 55 साल हो गई जो रिंजा साल अबराहम है कि नहीं? वोलो है कि नहीं? अब मेरे को ये बताओ कौन इसको गलत पुरूफ कर सकता है इसलिए मैंने पूछा कहां से हो? सुल्तानपुर कहां से हो? किस मोहले से हो? किस नगर से हो? जूठी गवाहियां दो दिन खरीच सकते हो चार दिन खरीच सकते हो सोला साल हो गएं, सोला साल नहीं खरीच सकते आप अपनी हाथों को उठा के चिला के बोलो मैं ग्रहन करता हूँ अपनी गवाही मैं ग्रहन करती हो, ग्रहन करता हूँ जोर से बोलो, साथ बार बोलो मैं आपनी कवाही को क्रेहंट करता हूँ रेहंट करता हूँ प्रभी शुमसी के सामरती नाम में हम बंगते हैं अभी वेट करके जाना इनको मेने गिफ्ट देने इनको खिलोने देने, कपडे देने इसको मोटा करने हैं दोनों को तारीफ करो जोर से